Govind Ballabh Pant University of Agriculture and Technology, Pant Nagar, Uttarakhand. तो इसमें एडमिशन पोर्टल खुल चुका है, जिसमें हम लोग under graduate, masters, M Tech, M pharma और भी बहुत सारे मास्टर्स डिग्री में एडमिशन ले सकते हैं और पीएचडी प्रोग्राम के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। तो आइए इस वीडियो में जानते हैं हम लोग पूरे डिटेल में इसकी एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में, इसकी लास्ट डेट कब तक है और भी पूरे डिटेल्स को और अच्छे से जानते हैं। तो आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को। को एक पहले नोटिस बता दें admission to MCA, masters, MTech, PhD program के लिए एंड स्पॉन्सर्ड कैंडिडेट के लिए भी, जिसकी पोर्टल एडमिशन पोर्टल खुल चुकी है वेबसाइट पे। आप देख सकते हैं सोलह अगस्त, सिक्सटीन अगस्त 2020 से थर्टी अगस्त 2020 तक इसकी लास्ट डेट रहेगी। तो आप यदि इंटरेस्टेड हैं इसमें MCA, MTech या PhD programme के लिए और किसी मास्टर्स प्रोग्राम के लिए, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं थर्टी अगस्त 2020 से पहले। तो आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके आप इस पर फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, या फिर मेरे नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप डायरेक्टली इसके साइट पर जाके आप उस वहाँ पर जाके फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। नोटिस आ रखी है related to admission MCA, masters, MTech, PhD program के लिए या फिर और भी मास्टर्स डिग्री के लिए कि आपको बोला जा रहा है कि आपके पास एग्ज़ामिनेशन जो भी होगा वो मंथ ऑफ सितंबर 2020 में हो सकता है। सितंबर में महीने में आपका एग्ज़ाम कराया जा सकता है। और यदि बात करते हैं कि कैसे एग्ज़ाम कंडक्ट की जाएगी, तो यहाँ पे आपको साफ-साफ लिखा गया, आप स्क्रीन पे भी देख सकते हैं कि आपको अल्टरनेटिव अरेंजमेंट ऑफ लैपटॉप या एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन्स का आपको with good connectivity of internet आपके पास होनी चाहिए। मे बी एग्ज़ाम आपका होम सेंटर ही पड़ सकता है। Due to COVID nineteen situation outbreak को देखते हुए आपका एग्ज़ामिनेशन इस तरह से लिया जा सकता है। तो application form and prospectus of entrance examination two thousand twenty to twenty one की बात करें तो पहले M Tech program except agriculture engineering program से बात करते हैं तो हम लोग इसमें एडमिशन ले सकते हैं। गेट से, गेट यदि आपका स्कोर है तो आप गेट क्वालिफाइड स्टूडेंट्स तो आप एडमिशन ले सकते हैं, और यदि आप गेट क्वालिफाइड भी नहीं है तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, if seats remain vacant and no GATE qualified applicants are available, तो आपको बीटेक स्कोर पे या फिर इसका एंट्रेंस एग्जामिनेशन पे भी आपको एडमिशन मिल जाएगा एमटेक में। फिर बात करते हैं हम लोग पीएचडी प्रोग्राम की, एक्सेप्ट पीएचडी इन मैनेजमेंट से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका एंट्रेंस एग्जामिनेशन होगा कंडक्टेड बाय the university, खुद का एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट करेगी। फिर उसके बाद आप देख सकते हैं no entrance examination is conducted by the university for admission of any BTech program except BTech food technology. तो, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यदि आप अंडर ग्रेजुएट बीटेक करना चाहते हो तो इसका यूनिवर्सिटी कोई भी एग्जाम कंडक्ट नहीं कराएगी, ये आईआईटी जेई के थ्रू एडमिशन लिया जाएगा यहाँ पे बीटेक प्रोग्राम के लिए, एक्सेप्ट एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर के लिए एग्जामिनेशन कंडक्ट कराई जाएगी। तो एक बात करते हैं, ये प्योरली ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है। यहाँ पे दिए गए वेबसाइट पे W W W dot G B P U A T dot A C dot in पे आप जाके इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके आप फॉर्म फिलअप करेंगे तो और यहाँ पे सबमिट करेंगे, submit application form of the candidate to this login I D पे आप जाके फॉर्म फिलअप करेंगे। करते हैं एप्लीकेशन फ़ीस की, तो यहाँ पे जनरल ओबीसी कैटेगरी के लिए अमाउंट रुपीज़ 1200 रखी गई है और S C S T P W D और पीएचडी कैंडिडेट्स के लिए आप रुपीज़ 600 एप्लीकेशन फ़ीस रखी गई है।
एक और बात बता दें कि आपको एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप करके और अलॉन्ग विथ जो जो डॉक्यूमेंट यहाँ लिखा गया है उसके साथ आपको इस दिए गए एड्रेस पे आपको सेंड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं list of document to be submitted along with application form, that is confirmation print page of application form, दूसरा copy of online fee receipt, फिर test self attested copy of Uttarakhand, यदि डोमिसाइल यदि आप उत्तराखंड के तो आपको डोमिसाइल देना पड़ेगा सर्टिफिकेट, या फिर self attested copy of categories, यदि आप किसी कैटेगरी में आते तो उसका आपको देना पड़ेगा। फिर उसके बाद self attested copy of high school certificate and जो भी मार्कशीट होंगी आपके हाई स्कूल और बीटेक या फिर जो भी रिगार्डिंग, तो आप उसको एप्लीकेशन फॉर्म में सेंड करेंगे। तो यहाँ पे दिए गए एड्रेस में और इन्वेलप आपका साइज ट्वेल्व इंटू नाइन इंच का होना चाहिए, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पे application for under graduate masters M C A M tech और पी एच डी के लिए आपको ये फिलअप करके आपको इस दिए गए पते पे, दिए गए एड्रेस पे आपको सेंड करना पड़ेगा अलॉन्ग विथ दिस डॉक्यूमेंट. तो आप ये ध्यान में रखें। आप
फाइनेंशियल हेल्प या स्कॉलरशिप या स्टाइपेंड की बात करें तो पीएचडी प्रोग्राम के लिए यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि फेलोशिप जो मिलेगी रुपीज़ सिक्स थाउजेंड पर मंथ आपको, जो भी स्टूडेंट्स मेरिट लिस्ट से जाएंगे उनको सिक्स थाउजेंड पर मंथ आपको तीन साल के लिए, a period of thirty six month तक आपको मिलेगा। यहाँ पे आप स्क्रीन पे ये चीज़ देख सकते हैं। फिर बात करते हैं हम लोग मास्टर्स प्रोग्राम के लिए, जो कि एम टेक हो गया, एम फार्मा या फिर जो भी मास्टर्स प्रोग्राम हो गया, तो उनको जो भी मेरिट लिस्ट, जो भी एग्ज़ाम क्वालिफाई करके जाएंगे, जो टॉप करेंगे उसको उसको rupees two thousand per month मिलेगा दो साल के लिए। और जो कि जो कि और लोग भी स्टूडेंट जो भी होंगे क्वालिफाई करेंगे इस एग्जामिनेशन के लिए, उनको स्टाइपेंड मिलेगा rupees nine hundred per month in each degree program के लिए। मतलब कि जो भी आप क्वालिफाई करते हैं उनको नाइन हंड्रेड पर मंथ आपको दो साल के लिए मिलेगा, जो भी जितने साल का भी प्रोग्राम होगा उतने साल तक मिलेगा। और जो गेट क्वालिफाइड है उनको तो एम एच आर डी की तरफ से दो साल के लिए rupees twelve thousand four hundred per month दिया जाएगा। तो मेरे अनुसार ये बहुत ही अच्छा ऑफ़र है या फिर बहुत ही अच्छा आप बोल सकते हैं स्कॉलरशिप है कि आपको एग्ज़ाम क्वालिफाई करके आपको इतना स्टाइपेंड मिल रहा है। करते हैं हम लोग एग्जामिनेशन सेंटर की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम जो भी बीटेक या जो भी बैचलर्स प्रोग्राम होंगे उनके लिए सेंटर्स आप देख सकते हैं। टोटल सेवन सेंटर रखी गई है उनके लिए, अल्मोड़ा, देहरादून, हल्द्वानी, पंतनगर, पिथौरागढ़, ऋषिकेश, श्रीनगर। तो इस तरह से आप देख सकते हैं। फिर मास्टर्स प्रोग्राम की बात करें तो यहाँ पे देहरादून और पंतनगर ही रखी गई है। फिर एमसीए प्रोग्राम के लिए पंतनगर ही है, पीएचडी प्रोग्राम के लिए भी पंतनगर सेंटर एग्जामिनेशन सेंटर रखी गई है। तो इस तरह से आप एग्जामिनेशन सेंटर भी आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे एक नोटिस और आ रखी है कि कोविड नाइन्टीन आउटब्रेक और करंट सिचुएशन को देखते हुए मे बी ये होम सेंटर या घर से ही आपका एग्जामिनेशन कंडक्ट करा सकती है, क्योंकि यहाँ पे एक नोटिस आ रखी है कि आपके पास लैपटॉप और एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन होनी चाहिए विथ प्योर और स्ट्रॉन्ग इंटरनेट कनेक्टिविटी।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये नोटिस भी आपको डिस्प्ले कर दी जाएगी यहाँ पे, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो मे बी सेंटर आपके घर से ही हो सकती है या फिर ऑनलाइन एग्जामिनेशन कंडक्ट करा दी जा सकती है। हम लोग देखते हैं इसमें मास्टर्स प्रोग्राम किस किस फील्ड में कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप पहले हम लोग चेक करेंगे एग्रीकल्चर मेजर्स में हम लोग किस किस फील्ड में कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं left hand side name of program, फिर साथ ही साथ आप नंबर ऑफ सीट्स और मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी आप चेक कर सकते हैं। तो जैसे कि मैं बताऊँ एग्रीकल्चर मेजर्स में आप agriculture economics, agrometeorology, agronomy, agriculture extension and communication, genetic and plant breeding, horticulture, fruit science, horticulture and landscaping, plant pathology, soil science, horticulture, vegetable science. तो इस तरह से आप देख सकते हो और नंबर ऑफ सीट्स यहाँ पे आप देख सकते हैं और साथ ही साथ आप मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी आप चेक कर सकते हैं। तो आप वीडियो पॉज करके आप आराम से अच्छे से देख सकते हैं या फिर इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएँ, वहाँ पे आपको डिटेल्ड में आपको मिल जाएगा, जो कि मैंने यहाँ पे पहले भी बता रखा है। तो आप वीडियो पॉज करके आप अच्छे से देख लें। तो यदि आपका इंटरेस्ट है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं एग्रीकल्चर मेजर्स में। तो और आगे देखते हैं हम लोग इंजीनियरिंग मेजर्स में क्या क्या आती हैं फील्ड, किसमें हम लोग एमटेक कर सकते हैं, तो हम लोग देखते हैं आगे। तब हम लोग बात करते हैं हम लोग इंजीनियरिंग मेजर्स, जो कि हम लोग एमटेक किस किस फील्ड में कर सकते हैं यहाँ पे इस यूनिवर्सिटी में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं mtech in agriculture engineering में आप कर सकते हैं। इसकी नंबर ऑफ सीट्स यहाँ पे टेन है और इसकी eligibility criteria bachelor's degree in agriculture engineering from recognise university और इंस्टीट्यूट से होनी चाहिए। फिर इसके बाद बात करते हैं agriculture engineering, food and bio process engineering में आप कर सकते हैं, उसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और यहाँ पे नंबर ऑफ सीट्स आप चेक कर सकते हैं। फिर इसके बाद बात करते हैं agriculture engineering, food processing and engineering में आप कर सकते हैं, या फिर agriculture engineering, irrigation and drainage engineering में आप कर सकते हैं। इसकी टोटल नंबर सीट भी दी गई है और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी आप साथ ही साथ चेक कर सकते हैं। फिर बात करते हैं कंप्यूटर इंजीनियरिंग में आप कर सकते हैं, जिसमें आपको टेन सीट है और इसकी eligibility criteria B Tech B in computer science engineering, I T, information communication, I E C. तो इस तरह से बहुत सारी यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दी गई है। फिर डिज़ाइन एंड प्रोडक्शन इंजीनियरिंग में कर सकते हैं, जिसकी टोटल नंबर सीट टेन है और bachelor degree in mechanical engineering, mechanical and automation, production engineering, industrial production engineering में आपके बीटेक होनी चाहिए। फिर आप इलेक्ट्रिकल एनर्जी सिस्टम कर सकते हैं, उसकी आप साथ ही साथ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी चेक कर सकते हैं और E C electronics and communication engineering में भी आप एमटेक कर सकते हैं। तो साथ ही साथ उसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी आपको दी गई है, तो आप वीडियो पॉज करके अच्छे से और देख लें। यदि आपको एमटेक करना है, आप यदि सिविल ब्रांच से बीटेक कर रखें तो आप हाइड्रोलिक इंजीनियरिंग में भी आप एमटेक कर सकते हैं, जिसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पे दी गई है, bachelor degree in civil engineering होनी चाहिए और टोटल नंबर सिर्फ चार है इसकी, फोर। और इसके बाद यदि आप आईटी फील्ड से हैं, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, तो mtech in IT कर सकते हैं, इसकी टोटल नंबर सीट सिक्स है और इसकी eligibility criteria side by side आप चेक कर सकते हैं। यदि आपने मैकेनिकल इंजीनियरिंग से बीटेक कर रखा है तो आप mtech in manufacture engineering और मैनेजमेंट भी कर सकते हैं। फिर सोशल sorry soil mechanics and foundation engineering भी आप एम टेक कर सकते हैं। यदि आप सिविल इंजीनियरिंग से आप बी टेक कर रखे हैं तो आप इसमें भी अप्लाई कर सकते हैं। फिर आप यदि आप स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग में भी आप कर सकते हैं, जो कि यदि आपने बी टेक कर रखा है सिविल इंजीनियरिंग से आप। फिर थर्मल इंजीनियरिंग यदि आपने बी टेक कर रखा है मैकेनिकल इंजीनियरिंग से आप M tech in thermal engineering भी आप कर सकते हैं। इसकी टोटल नंबर सीट टेन है। तो आप वीडियो पॉज करके आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया चेक कर सकते हैं। आप किसी भी ब्रांच के electrical, mechanical, C S, I T, triple E, E C, तो आप किसी भी फील्ड में अप्लाई कर सकते हैं। हर एक का क्राइटेरिया और हर एक का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और साथ ही साथ नंबर ऑफ़ सीट्स भी दिए गई है वीडियो में। आप मास्टर्स करना चाहते हैं फिशरीज साइंस और मेजर्स में, तो आप यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको क्या क्या स्पेशलाइजेशन करने को मिल सकता है मास्टर्स में। तो aquaculture, aquatic environment management, fisheries resource management, fish processing technology में आप एम मास्टर्स कर सकते हैं। तो इस तरह से आप यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी देख सकते हैं और साथ ही साथ नंबर ऑफ सीट्स भी आप देख सकते हैं। फिर यदि आपको होम साइंस मेजर्स में आपको करना है, जैसे कि आप क्लॉथिंग एंड टेक्सटाइल में मास्टर्स करना चाहते हैं, या फिर आप मास्टर्स करना चाहते हैं फैमिली रिसोर्स एंड मैनेजमेंट में, या फिर मास्टर्स आप फूड एंड न्यूट्रिशंस में करना चाहते हैं, तो आप इस तरह से आप होम साइंस मेजर्स में भी आप कर सकते हैं। साथ ही साथ इसका टोटल नंबर ऑफ सीट और इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी आप देख सकते हैं। यदि आप साइंस मेजर्स में आप मास्टर्स करना चाहते हो तो आप M S C in agriculture chemicals, masters in agricultural statistic, masters in biochemistry, masters in botany, masters in chemistry, masters in environmental science में भी आप कर सकते हैं। साथ ही साथ इसकी नंबर ऑफ सीट्स और इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी आप साथ ही साथ चेक कर सकते हैं। तो आप वीडियो पॉज करके अच्छे से देख सकते हैं डिटेल, या फिर इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर आप जाकर विजिट करें, वहाँ पे भी आपको डिटेल में मिल जाएगा। यदि आप वेटनरी साइंस मेजर्स में भी आप मास्टर्स करना चाहते हैं तो आप इसमें भी मास्टर्स कर सकते हैं। जैसे कि आप स्पेशलाइजेशन ले सकते हैं मास्टर्स इन वेटनरी एटोनॉमी में, वेटनरी गायनोकोलॉजिस्ट में, तो आप veterinary public health and science में आप ले सकते हैं। फिर यहाँ पे veterinary biochemistry, veterinary medicine, veterinary in bio microbiology and immunology, तो इस तरह से देख सकते हैं वेटनरी इन पैथोलॉजी। तो इस तरह से आप वीडियो पॉज करके भी देख सकते हैं, जैसे कि आप poultry science, animal nutrition, animal genetic and breeding, animal biotechnology. तो इस तरह से आप वीडियो पॉज करके आप देख सकते हैं और इसकी टोटल नंबर सीट्स यहाँ पे साइड में देख सकते हैं और इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी आप चेक कर सकते हैं यहाँ पे। फिर आप मास्टर्स करना चाहते हैं मैनेजमेंट प्रोग्राम में, जैसे कि M B M B A agri business में आप करना चाहते हैं, तो इसकी टोटल नंबर ऑफ सीट 33 है और इसकी eligibility criteria bachelors in agriculture या फिर masters degree in agriculture, agriculture chemistry, agriculture chemicals, agriculture engineering, dairy science and technology, fisheries, food science and technology, forestry, horticulture, veterinary science, home science और बीटेक इन बायोटेक्नोलॉजी होनी चाहिए। तो आप MBA in agriculture के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। फिर उसके बाद आप MBA करना चाहते हैं तो आप इसकी टोटल नंबर सीट 8 है और bachelor degree in any branch और इंजीनियरिंग या टेक्नोलॉजी में होनी चाहिए, तो आप इसमें MBA में अप्लाई कर सकते हैं। फिर बात करते हैं हम लोग MCA प्रोग्राम की, तो आप MCA प्रोग्राम भी कर सकते हैं इसमें, जिसकी टोटल नंबर सीट 24 है और इसके साथ ही साथ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपको BSc या BCA with mathematics recognise university से या फिर बीएससी इन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या बीएससी इन कंप्यूटर साइंस होनी चाहिए। तो आप इसमें भी अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट फिर से बता देता हूँ कि इसके एप्लीकेशन की last date for masters program MCA, MTech, MBA या फिर कोई भी पीएचडी प्रोग्राम के लिए लास्ट डेट इसकी 30 अगस्त 2020 रखी गई है। तो आप 30 अगस्त 2020 से पहले आप अप्लाई कर दें, जिसकी स्टार्टिंग और इसकी एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुकी है 16 अगस्त 2020 से ही। तो आप इसमें जल्द से जल्द अप्लाई कर दें। कोई भी आपको एडमिशन रिलेटेड क्वेरीज करनी है तो आपको इस नंबर पे दिए गए नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं during office hours from 10 AM to 5 PM only working day में आप इसको कॉल कर सकते हैं। तो आपका यदि इंटरेस्ट है M C A, M tech या फिर मास्टर्स करने में या फिर किसी भी वेटनरी में मास्टर्स करने में या फिर एग्रीकल्चर में मास्टर्स करने में, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो यदि आपका इंटरेस्ट है तो आप इसमें अप्लाई करें। ये इन्फॉर्मेशन यदि आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करते हुए जाएं, ज़्यादा से ज़्यादा लोग को शेयर करें जिन्हें इनकी ज़रूरत हो, और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैं इसी तरह का वीडियो बनाता रहता हूं, तो नोटिफिकेशन बेल भी हिट कर लें जिससे आपको इंस्टेंट अपडेट मिलती रहेगी। तो मैं यदि आपको कोई भी क्वेरीज है तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, मैं वहाँ पे आपको रिप्लाई देने का बहुत जल्द से जल्द कोशिश करता हूँ। तो आप मुझे वहाँ पे भी कमेंट कर सकते हैं। Thank you.